नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष राजपूत, स्वागत करता हूं आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप अपना punjab national bank mai online सेविंग अकाउंट खोलना चाहते हो तो वो किस प्रकार से खोल पाओगे, उसी का यहाँ पर लाइव प्रोसेस में करके दिखाने वाला हूँ। आपको यहाँ पर पूरा अकाउंट खोलकर दिखाऊंगा कि punjab national bank में आप किस प्रकार से अकाउंट खोल पाओगे। तो दोस्तों बस आपको वीडियो को लाइक कर देना है अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, और साथ ही दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपको समझ में आएगा। अगर आप स्टेप मिस कर दोगे तो आपसे कुछ गलत हो जाएगा, फिर आपका खाता नहीं खुल पाएगा। इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। थोड़ी सी वीडियो लंबी जरूर होगी, लेकिन आपको यहाँ पर प्रोसेस जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों बस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना अभी तक लाइक नहीं किया तो, चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर बैंक से जुड़ी प्रॉब्लम और फाइनेंस के ऊपर वीडियो मिलती रहती है। और दोस्तों साथ ही हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, क्योंकि अगर आप हमसे कोई पर्सनल क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो दोस्तों उसका रिप्लाई आपको इंस्टाग्राम पर जरूर मिल जाएगा, इसलिए हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो। और साथ ही हमें टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लो, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। क्योंकि अगर मैं किसी वीडियो में अपनी कोई लिंक बताता हूं, जैसे किसी वेबसाइट की लिंक बताता हूं या कोई मैं फॉर्म वगैरह बताता हूं, तो उसे मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूं, इसलिए आप मुझे टेलीग्राम पर भी फॉलो जरूर कर लो। तो दोस्तों बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और देखते हैं कि ऑनलाइन खाता आप किस प्रकार से खोल पाओगे। तो दोस्तों हम आ गए अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। यहाँ पर मैंने अपना क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको एक बात बता देता हूँ कि आप इस प्रोसेस को अपने मोबाइल की स्क्रीन पर भी कर सकते हो। बस वहां पर आपको अपने डेस्कटॉप मोड को ओपन कर लेना है और वहां पर भी आप इसी प्रकार से इस प्रोसेस को फॉलो करते जाना है। मैं आपको लैपटॉप पर इसलिए समझा रहा हूं जिससे आपको बड़े डिस्प्ले पे अच्छे से क्लियर हो जाए, फोन की स्क्रीन थोड़ी छोटी होती है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के मैं बता देता हूं कि आपको क्या सर्च करना है। यहां पर आपको pnb सर्च कर लेना है और जैसे आप pnb सर्च करोगे तो यहां पर आपको सबसे पहले नंबर की वेबसाइट मिल जाएगी punjab national bank की, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस वीडियो इस जो वेबसाइट की लिंक है मैं डायरेक्ट भी दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्ट भी पहुंच जाओगे उस पेज पर जहां पर आपको प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं आपको शुरू से कंप्लीट समझा रहा हूं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों अब यहां पर इस तरीके का पेज आ जाएगा, तो यहां पर ऑनलाइन सर्विसेज का एक ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो साइड में कुछ सर्विसेज आ जाएंगे। तो यहां पर एक सर्विसेज मिलेगी saving account, instant e KYC account to video KYC account, इस वाले पर हमें क्लिक कर लेना है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक नया पेज आ जाता है punjab national bank का। तो दोस्तों यहाँ पर अब क्या करना है, यहाँ पर इस तरीके का एक पॉपअप मैसेज आएगा, ये हमें थोड़ा सा गाइड कर रहा है कि आपको वीडियो kyc भी इसमें करनी पड़ेगी लास्ट में, तो उसके लिए इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए ओटीपी के साथ, email ID, Aadhaar card, PAN card, white paper होना चाहिए, एक पेन होना चाहिए ब्लू या ब्लैक, ठीक है। तो इस तरीके की यहाँ पर इन्होंने सारी चीजें हमें पहले से ही गाइड कर रहा है कि आपको ये चीजें आपके पास होनी चाहिए तभी आपका अकाउंट का प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो इसे मैं क्रॉस कर देता हूँ। फिलहाल यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाता है, welcome to PNB customer onboarding platform. यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, apply for saving account, resume track, life certificate. Apply for saving account पर हमें क्लिक कर लेना है। अगर फर्स्ट टाइम हम अकाउंट ओपन कर रहे हैं, अगर पहले से ही प्रोसेस किया हमने इस अकाउंट को ओपन करने के लिए और वो हमारा किसी वजह से ब्रेक हो गया, बीच में हमारा अकाउंट का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाया है, तो हमें रिज्यूम ट्रैक पर क्लिक करके मोबाइल नंबर डालकर हमें प्रोसेस को फिर से वेरिफिकेशन कर लेना है और हमारा प्रोसेस वहीं से स्टार्ट हो जाएगा जहां से हमने छोड़ा था, क्योंकि कभी कभी साइट नहीं चल पाती है, हमारा नेट जो है इंटरनेट है ब्रेक हो जाता है।
तो दोस्तों अब मैं अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर लेता हूँ क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम इसे अप्लाई कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसके बाद आप नीचे इसमें थोड़ा सा कुछ ये सर्विसेज के स्टेप है, इन्हें भी पढ़ सकते हो। देखिए इसमें सेलेक्ट द प्रोडक्ट करना है, आइडेंटिटी चेक होगी आपकी, पर्सनल डिटेल चेक होगी, ठीक है, वीडियो KYC ऑल डन। इस तरीके से आपका अकाउंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये स्टेप दे रखे हैं, ठीक है। तो हम बिना किसी तरीके अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों हम जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने उन्नति सेविंग अकाउंट हो जाता है, एक पावर सेविंग अकाउंट हो जाता है। तो दोस्तों हमें उन्नति सेविंग अकाउंट वाले पर क्लिक कर लेना है क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स हमें देखने को मिल जाते हैं, आप इन्हें पढ़ भी सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं इसे पढ़ने के टाइम वेस्ट होगा थोड़ा सा, इसलिए मैं आपको यहाँ पर डायरेक्ट दिखा देता हूँ। गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करोगे तो कॉन्सेंट फॉर्म आ जाएगा, यहाँ पर I agree पर क्लिक कर लेना है, प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका अब स्टार्ट हो जाता है मेन प्रोसेस। तो यहाँ पर आप जो दोस्तों आपको मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, उसके बाद यहाँ पर चेक बॉक्स मिलेगा, नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है वही मोबाइल नंबर डालना है इसमें आपको जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो, मतलब जिसका अकाउंट आप खोल रहे हो उसके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है दोस्तों। तो सब कुछ डालने के बाद I accept पर आपको क्लिक कर लेना है और प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो आपने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी चला जाएगा, छह डिजिट का, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल लेना है और नीचे वेरीफाइड एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे हम ओटीपी डालकर वेरीफाइड पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज इस प्रकार का आ जाता है, जहां पर आईडी प्रूफ के लिए हमसे पैन कार्ड मांगा जाता है, आधार नंबर डाला जाता है। तो दोस्तों मैं अपना पैन नंबर, आधार नंबर डालकर नीचे दो बॉक्स पर क्लिक करके नीचे प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आधार ओटीपी वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाइड प्रोसीड पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों वेरीफाइड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बेसिक डिटेल का ऑप्शन खुल जाएगा, जहां पर आपका फर्स्ट स्टेप स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर आपकी बेसिक डिटेल शो हो जाएंगी जो कि आपके आधार कार्ड के द्वारा यहाँ पर फैच हो जाती है, जो कि आपके आधार कार्ड में ही होगी वही यहाँ पर फैच होंगी। दोस्तों सारी डिटेल आ जाती है, उसे आपको अच्छे से चेक कर लेना है और नीचे आपको एड्रेस रिसीव फ्रॉम के e K Y C same as your communication address, मतलब आपका जो ई KYC का जो एड्रेस है, मतलब आप जो आधार कार्ड में एड्रेस और कंपनी एड्रेस है वो सेम है, तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करके अपना एड्रेस भर लेना है। मेरा सेम है, मैं यस पर क्लिक करके प्रोसीड पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों प्रोसीड करने के बाद आपके सामने अदर पर्सनल डिटेल का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ से आपका सेकंड स्टेप भी स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले ऑप्शन में आपसे पूछा जा रहा है कि आर यू मैरिड, अगर आप मैरिड हैं तो इसे आपको ऑन कर देना है, वरना आपको इसको एजेटिक ही रहने देना है, ठीक है, ऑफ ही रहने देना है। दोस्तों एक बात मैं आपको बता देता हूं, जितने भी यहां पर आपको ऑप्शन खुलकर आए हैं यहां पर वही डिटेल आपको भरनी है जिनके आगे आपको रेड स्टार का मार्क दिख रहा है, वह वह डिटेल आपको कंपलसरी भरनी है। बाकी डिटेल आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर पता है तो भर सकते हो, वरना आप छोड़ सकते हो, लेकिन आपको रेड स्टार वाली जो डिटेल है वो आपको कंपलसरी भरनी है। अब दोस्तों यहाँ पर मदर नेम आपको अपनी माता का नाम डाल देना है, फादर नेम में आपको अपने पिता का नाम डाल देना है, रिलीजन में आपको डाल देना है अपना धर्म, किस धर्म के आप, हिंदू मुस्लिम जो भी आपका धर्म है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। कैटेगरी में आपको अदर डाल देना है, जनरल जो भी आपकी जनरल ओबीसी ठीक है, जो भी आपकी कैटेगरी है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिटी ऑफ बर्थ डाल देना है, जहाँ भी आपका जन्म हुआ है, जिस शहर में या डिस्ट्रिक्ट में, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। एजुकेशन अगर पता है तो डालना है, अगर नहीं डालना है क्योंकि इसके आगे रेड मार्क नहीं है, ठीक है। कस्टमर स्टेटस में आपको अदर डाल देना है, कस्टमर टाइप में इंडिविजुअल डाल देना है, ऑक्यूपेशन टाइप में आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपकी ऑक्यूपेशन टाइप है, मतलब housewife, other professional, retired, ठीक है। जो भी आपका अगर स्टूडेंट हो आप स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आपको वही डिटेल यहाँ पर डाल देनी है। उसके बाद दोस्तों यह सारी डिटेल आपको छोड़ देनी है। उसके बाद नीचे एनुअल इनकम के आगे रेड स्टार है तो इस पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, अपनी एनुअल इनकम डाल देनी है जितनी भी आपकी इनकम है, ठीक है। साठ हज़ार से एक लाख, एक लाख से पाँच लाख, पाँच लाख से पंद्रह लाख, ठीक है, जितनी भी आपकी इनकम है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा expected annual credit in account, ठीक है, तो वो आपको अपनी एनुअल क्रेडिट डाल देना है जो भी आपके अकाउंट में आता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे नॉमिनी रजिस्ट्रेशन सेक्शन मिल जाएगा, इसको अगर आप नॉमिनी इसमें ऐड करना चाहते हो तो इसे आपको ऑन करना है और नॉमिनी की अपनी डिटेल भर देनी है। जिसे भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हो वो नॉमिनी की डिटेल यहाँ पर भर देनी है, उसका नाम भर देना है, नॉमिनी से रिलेशनशिप डाल देना है, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, नॉमिनी का मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। अगर नॉमिनी की प्रिंटिंग पासबुक चाहिए, मतलब पासबुक पर आपको नॉमिनी का नेम चाहिए तो इसे ऑन कर देना है, ठीक है। अगर एड्रेस, नॉमिनी का एड्रेस, अगर आपका एड्रेस सेम है तो यस कर देना है, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करके नॉमिनी का एड्रेस भी डाल देना है। सारी डिटेल डालने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा चेक बॉक्स का, इस पर आपको टिक कर देना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद हमारा नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार का आ जाता है, जहां पर हमारा थर्ड स्टेप स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों हमसे ब्रांच सिलेक्शन का ऑप्शन पूछा जा रहा है कि आपको किस ब्रांच में खाता खुलवाना है। तो दोस्तों सबसे पहले अपनी स्टेट ओपन कर लेनी है, ठीक है, स्टेट सेलेक्ट कर लेनी है जो भी आप स्टेट में करना चाहते हो, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है, ब्रांच का नाम सेलेक्ट कर लेना है जहां पर आपको खाता खुलवाना है, यहाँ पर आपकी वो डिटेल डलेंगी, ठीक है। नीचे आ जाते हैं सर्विस सेक्शन, आपको कौन कौन सी सर्विसेज चाहिए ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आपको, ठीक है, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो दोस्तों अगर आपको एटीएम कार्ड चाहिए, मतलब डेबिट कार्ड चाहिए तो इसको ऑन कर देना है, ठीक है। इंटरनेट बैंकिंग चाहिए इसे ऑन कर देना है, मोबाइल बैंकिंग चाहिए तो इसे ऑन कर देना है, एसएमएस अलर्ट चाहिए तो इसे ऑन कर देना है। एसएमएस अलर्ट मतलब कोई भी अगर पैसों का ट्रांजेक्शन हो रहा है तो उसका एसएमएस आपके पास आ जाए आपके मोबाइल पर। ई स्टेटमेंट चाहिए, मतलब आपको अपने मेल के द्वारा स्टेटमेंट चाहिए आपके खाते का ट्रांजैक्शन का, तो इसे भी ऑन कर देना है। तो दोस्तों आपको सारी सर्विसेज ऑन कर देनी है, जो भी आपको अच्छी लगे वो ऑन कर देनी है, वरना आप छोड़ सकते हो, ठीक है। अदर सर्विसेज में चेकबुक चाहिए तो चेकबुक के लिए भी आपको ऑन कर देना है, पासबुक चाहिए तो आपको पासबुक के लिए भी ऑन कर देना है। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार का आ जाता है, जहां पर कंसेंट एंड डिक्लेरेशन का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर एक ये कुछ पॉइंट है, आप इन्हें पढ़ सकते हो। नीचे I agree का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टिक कर देना है। और नीचे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट एक स्टेप और आ जाता है यहाँ पर, ठीक है, डिक्लेरेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ऑप्शन है, आपको एक सेलेक्ट कर लेना है, please select one of the option. तो दोस्तों जो फर्स्ट वाला है इसमें आपको ओटीपी बेस्ड आपकी ई kyc हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर इस, इस वाले पॉइंट में आपको ये बेनिफिट मिल जाएगा, आपका जो अकाउंट नंबर है वो आपको इंस्टेंट मिल जाएगा, ठीक है। हाथों हाथ आपका मोबाइल नंबर जो सॉरी अकाउंट नंबर है वो जनरेट हो जाएगा, वो आपको मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर कंप्लीट kyc कराने बैंक में जाना पड़ेगा, मतलब अपनी ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा। और दोस्तों जो दूसरा वाला ऑप्शन है उसमें आपको O T P based e K Y C होगी और आपका जो अकाउंट नंबर है वो आपको बारह घंटे के बाद मिलेगा या बारह घंटे के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। कोई बारह घंटे ज़्यादा नहीं होते हैं, चौबीस घंटे भी ज़्यादा नहीं होते, एक दिन में आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो kyc का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर वीडियो kyc करके अपना जो है कंप्लीट kyc कर लेनी है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और नीचे सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने यहाँ पर देख सकते हैं your account has been successfully open का मैसेज आ गया और मेरी डिटेल यहाँ पर शो हो गई है। दोस्तों आपको अब क्या करना है, यहाँ पर आपको डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक कर लेना है, आपकी डिटेल यहाँ पर पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड फॉर वीडियो kyc का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आपको ध्यान रखना है वीडियो kyc के लिए आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो आपको अपने पास रख लेना है। आपको अपने घर की एक प्लेन दीवार के पास बैठ जाना है इन चीज़ों को लेकर, एक आपको प्लेन पेपर लेना है और ब्लू पेन मतलब नीला पेन या काला पेन आपको रखना है एक, ठीक है। वो पेन लेकर आपको अपने सब कुछ चीज़ें ये लेकर आपको एक प्लेन दीवार के पास बैठ जाना है। फिर आपको pnb का एक एम्प्लॉय आपकी कॉल पिकअप करेगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे कॉल ऑप्शन पर, यहाँ पर आपको प्रोसीड वीडियो पर क्लिक करोगे तो एक pnb का एम्प्लॉय आपकी कॉल पिकअप करेगा, वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, वो आपसे वेरिफिकेशन करेगा, आपसे पैन कार्ड पूछेगा आपका, ठीक है। आपको शो करना पड़ेगा अपना पैन कार्ड, ओरिजिनली रखना है आपको दोनों चीज, ठीक है दोस्तों। उसके बाद वो आपसे सिग्नेचर करवा कर देखेगा एक प्लेन पेपर पर और इस तरीके से आपकी वीडियो kyc कंप्लीट हो जाएगी।
तो दोस्तों मैं जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करता हूं यहां पर वीडियो kyc के लिए, तो आप दोस्तों देख सकते हैं कि मेरे सामने यहां पर एक पेज आ जाता है जहां पर video KYC services are available from 10 A M to 5 P M, मतलब कि आपको वर्किंग डे जितने भी वर्क, जैसे जिस तरीके से बैंक खुलता है, मान लीजिए बैंक, अ, मंडे टू सैटरडे खुल जाता है, किसी किसी सैटरडे में खुल जाता है, सेकंड फोर्थ सैटरडे में, तो दोस्तों आपको उसी वर्किंग डे में 10 बजे से 5 बजे के बीच में ये प्रोसेस करना है, तभी आपके यहाँ पर वीडियो kyc कंप्लीट होगी, क्योंकि बैंक के एम्प्लॉय तभी वर्किंग पर होते हैं, तभी आपकी कॉल पिकअप करेंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार से मैंने प्रोसेस बता दिया है वीडियो kyc का। जैसी वीडियो kyc होगी तो आपकी कंप्लीट kyc हो जाएगी और आपका जो है यहाँ पर बिल्कुल सक्सेसफुली आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको यहां पर अच्छे से प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि आप किस प्रकार से अपना ऑनलाइन खाता खोल पाओगे punjab national bank में। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक तो कर देना जरूर, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।